हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों, मॉर्निंग ओरल में आज हमने स्टडी मॉर्निंग में क्या पढ़ा था? तो बच्चों, हमने स्टडी किया था कि आसमान नीला क्यों होता है, ओके। और इस टॉपिक का आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं fair, okay, fair diagram. School में तो मैंने आपको पढ़ाया ही था और रफली उसको हमने देखा था, उसको कॉपी में नोट नहीं कर सकते क्योंकि आप लोगों ने क्वेश्चंस की बौछार कर दी थी, पूरे बोर्ड पर हर जगह क्वेश्चन ही क्वेश्चन था, ठीक है। और मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर आप साइंस के क्वेश्चन पूछते हैं, आपके मन में जितने भी क्वेश्चन हों कि ये चीज़ ऐसे क्यों होता है, ऐसे क्यों होता है, वैसे क्यों होता है, ठीक है, वो सारे क्वेश्चन की बौछार आप मेरे ऊपर करिए, मैं उन सब का रिफ्लेक्शन दूंगी, यानी कि सारे क्वेश्चंस को आपको डिटेल में समझाऊंगी, ठीक है। डिटेल मतलब इजी वे में समझेंगे, ऐसा नहीं समझेंगे कि आ, सर के ऊपर से निकल जाए, ठीक है, एकदम ईजीएस्ट फॉर्म में। आपको पता है कि श्वेता मैम आपको एकदम ईजीएस्ट फॉर्म में चीज़ों को समझाती हैं, ठीक है, तो मैं उसको एकदम आसान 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 तरीके से समझाऊंगी, ओके। अब जो मैंने यहाँ पर आ, बनाया है, जो मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, आपको क्या करना है, इसको अपनी कॉपी में सुंदर राइटिंग में कलरफुल इसको पूरा ड्रॉ करना है, पूरा नोट्स तैयार करना है। बड़े बच्चे तो खुद से ही अपना कर सकते हैं और छोटे बच्चे जो है ये अपना नोट्स बनाने के लिए बड़ों की हेल्प ले सकते हैं। आप अपने पेरेंट्स, अपने मम्मी पापा किसी की भी हेल्प ले सकते हैं, दीदी भैया की हेल्प ले सकते हैं, ओके। तो बना वहाँ से डायग्राम आप बनवा लेना पूरा और मतलब नोट्स रेडी करवा लेना और एक बार इस वीडियो को वापस से जरूर आप देख लेना ताकि सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाए, ठीक है। यहाँ पे क्या बना हुआ है जब तक आप इसको समझेंगे नहीं तब तक वो बना हुआ नोट्स आपको, आप उसको पढ़ नहीं पाएंगे, आपके लिए वो इजी नहीं होगा पढ़ना, ठीक है। तो हर जगह कहाँ क्या लिखा हुआ है उन सारी चीज़ों को आपको एज it is लिखना है और बस उसको अब आपको केवल उसको समझना है, ठीक है। तो एक बार वीडियो को वॉच आपको करना पड़ेगा। जब भी वीडियो क्लास आती है कोई ऐसा टॉपिक जनरल सा उठाते हैं जो कि आप देखते हैं, ठीक है, जो आप अपने आसपास देखते हैं, उस टाइम पर वो वीडियो आपको वॉच करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक दो ही वीडियो मैं आपको देती हूँ, ये ये चीज़ पढ़ना पड़ेगा, नोट्स भी बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> देखिए बच्चों, अभी तक तो हमने पढ़ा था, अभी तक आपने देखा था केवल मुंशीलाल जी को, ओके। तो अभी तक जब भी हमारी मुलाकात होती थी तो munshilal ji, munshilal ji, munshilal ji, munshilal ji, ठीक है। आज हमारी मुलाकात हो रही है पहली बार टेन चीकू जी से, ठीक है। ये मुंशीलाल जी के बेटे हैं, इनका नाम है चीकू, ओके। मुंशीलाल जी के बेटे हैं चीकू। अब ये जो चीकू है ना, ये बिल्कुल आप लोग की तरह से है, ये बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता है, बहुत सारे क्वेश्चंस कि आ, मॉर्निंग में पापा मॉर्निंग में जो है वो सन red colour का क्यों दिखाई दे रहा है, इवनिंग में सन रेड red colour का दिखाई दे रहा है, दोपहर में ये रेड कलर से white colour में कैसे कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, और थोड़ा येलो yellow colour इसके अंदर कैसे रहता है। फिर चीकू ने पूछा कि आपने ये घड़ी पहनी है वो black colour की क्यों दिखाई दे रही है, ठीक है, ये बाल जो हैं वो black colour के क्यों हैं। जितने क्वेश्चंस आप लोग के होते हैं ना, बस समझ लो आप लोग चीकू ही हो, ठीक है। तो चीकू ना बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं, किससे, मुंशीलाल जी से, लेकिन आप लोग क्वेश्चन पूछना श्वेता मैम से, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन चीकू पूछ रहे हैं ना, वो चीज़ आप लोग को पूछना है और यहाँ पर आंसर देंगे मुंशीलाल जी और वहाँ आंसर देंगी आपकी श्वेता मैम, ठीक है। तो देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं। चीकू ने एक क्वेश्चन पूछा है अपने पापा से, मुंशीलाल जी से। मुंशीलाल जी से क्वेश्चन पूछा कि पापा स्काई जो है यानी कि आसमान नीला क्यों दिखाई देता है, ठीक है। ये क्वेश्चन था किसका, चीकू का क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। उस चीज को अब बता रहे हैं कौन, मुंशीलाल जी बता रहे हैं, मैं नहीं बता रही हूँ, मुंशीलाल जी बता रहे हैं। देखिए मुंशीलाल जी ने बोला कि सबसे पहले बेटा हमको पढ़ना होगा सनलाइट के बारे में, ठीक है। अगर आपको आसमान नीला देखना है तो सबसे पहले आप नीले कलर कहाँ से वो blue कलर आएगा, सबसे पहले उसके बारे में जानिए, ठीक है। तो उन्होंने बहुत ही आसान तरीके से और अच्छी तरीके से मुंशीलाल जी ने समझाया, और जब मुंशीलाल जी समझा रहे थे तो वो मैंने देखा कैसे कैसे ड्रॉ कर रहे हैं, कैसे समझा रहे हैं, बस वहीं से ना मैंने उसको कॉपी कर लिया, ठीक है, और कॉपी करके आपको बता रही हूँ, ठीक है। देखिए मुंशीलाल जी ने बताया कि सनलाइट जो होता है ना बच्चों, इस सनलाइट के अंदर इनफानाइट कलर्स होते हैं। इनफानाइट कलर का मतलब क्या होता है कि इतने कलर, देखो इनफानाइट को लिखते कैसे हैं ना, तो अगर एट है बेचारा, एट एट दिन भर आप एट एट बनाते हो तो आपने ए, ये एट बना दिया, हम्म, खड़े खड़े बेचारा एट जो है ना वो थक जाता है। तो अब एट को क्या है, सोना है, है ना। तो एट कहता है अरे थोड़ा सा तो आराम करने दो, दिन भर एट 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 है ना, तो थोड़ा सा तो आराम करने दो। तो चलो भाई ठीक है, एट तुम सो जाओ, ओके। जब ये एट सो जाएगा ना तो कुछ यूं सोएगा, ठीक है। और ये जो शेप होता है ना, ये शेप होता है इन्फिनिटी का, ओके, इनफानाइट, इन्फिनिटी का ये शेप होता है। इन्फिनिटी का मतलब होता है जिसके बारे में आप कह ही नहीं सकते कि एक्चुअल में है कितना, है ना, तो उसको हम बोल देते हैं इन्फिनिटी, जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं है, कितनी दूर है जानकारी नहीं है, तारे कितनी दूर है जानकारी नहीं है, हमने नापा नहीं है, तो हम बोल देंगे वो इन्फिनिटी डिस्टेंस पर है ना, इन्फानाइट डिस्टेंस पर है, ओके। तो इसको इन्फानाइट, जिसकी जानकारी आपको नहीं होती है। तो मुंशीलाल जी ने बोला कि सन के सबसे पहले ये जानो कि जो सनलाइट आ रही है, सूर्य का जो रोशनी आ रहा है, उस रोशनी में कितने कलर हैं, ठीक है। तो फटाक से चीकू को तो पता था, चीकू ने बोला कि सात कलर होते हैं, जैसे आप लोगों ने बोला था। तो चीकू ने भी बोला कि सेवन कलर होते हैं। तो मुंशीलाल जी ने कहा ना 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 ना, है ना, सेवन कलर नहीं होते हैं, उस सनलाइट में इन्फिन इन्फानाइट कलर्स होते हैं, ठीक है। उल्टा लेटा हुआ एट है ना, इन्फानाइट कलर्स होते हैं, बहुत सारे कलर्स होते हैं, बहुत सारे कलर्स। लेकिन हम इंसान कितना कितना साइंस डेवलप करते करते चलो हम पहुंच गए हैं कि हम कुछ कलर्स तो देख पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं कि जो हम देख रहे हैं बस वही उतना ही लिमिटेड है, नहीं, जो हम नहीं देख रहे हैं ना वो भी है, ओके। तो हम ये बात नहीं कह सकते हैं कि उसमें सात ही रंग है, सात रंग इंसानों के लिए है। हम ह्यूमन बॉडी जो है ना, हम लोग का जो दिमाग होता है, जो ब्रेन है, या हमारे पास जो क्षमता है ना, वो सात रंग को देखने की होती है। इसलिए चीकू ने बोला कि सनलाइट में सेवन कलर होता है, लेकिन मुंशीलाल जी ने बताया कि सेवन कलर नहीं होता है बेटा, बल्कि कितने कलर होते हैं, बहुत सारे कलर होते हैं, इन्फिनिटी कलर्स होते हैं, ठीक है, इन्फानाइट कलर्स होते हैं, मतलब इतने कलर्स होते हैं कि हमारे को पता, उसकी जानकारी ही नहीं है। और इन पूरे कलर्स का ग्रुप होता है हमारा सनलाइट, है ना, जो सनलाइट आ रही है उसके अंदर पूरे बहुत सारे कलर्स जो है वो एक साथ आ रहे हैं। ओके, तो इतनी बात तो चीकू के समझ में आ गई कि अच्छा सनलाइट में केवल सात ही कलर नहीं होते बल्कि बहुत सारे कलर होते हैं। ओके, अब अब बात आती है कि तो सात कलर, हम लोग तो सात कलर देख पाते हैं, तो उन सात कलर को क्या बोलेंगे? तो वो सात कलर जिनको हम देख पाते हैं उनको हम बोलते हैं विजिबल कलर, ठीक है। ये विजिबल स्पेक्ट्रम कहलाता है, है ना। स्पेक्ट्रम का मतलब अभी मैं आपको समझाऊंगी। विजिबल कलर है, विजिबल मतलब दिखाई देने वाला कलर, ये वो कलर है जो हमको दिखाई देता है। लेकिन इन सात कलर के ऊपर भी कलर होते हैं और सात कलर के नीचे भी कुछ कलर्स होते हैं जो हमको दिखाई नहीं देते हैं। बीज होती है ना, बीज, मधुमक्खियां, उनको सात कलर से नीचे के कलर भी, है ना, मतलब आप देखेंगे ना जैसे कि ये वॉयलेट कलर है, वॉयलेट कलर से भी नीचे के कलर उनको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो अल्ट्रा वायलेट कलर वो देख सकते हैं। तो वो दुनिया को जिस नज़रों से देख रहे हैं, जिस कलर से देख रहे हैं, उस कलर से दुनिया हमको नहीं दिखाई दे रही है। हमको दुनिया कैसी दिखाई दे रही है? हम जिस कलर को देख रहे हैं हमको उस कलर से दुनिया दिखाई दे रही है, क्योंकि हम सात ही कलर देख सकते हैं। लेकिन वो सात से ज़्यादा कलर देख सकती है ना, तो उसको दुनिया किसी डिफरेंट कलर में दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप उसकी आंखों को निकाल के अपने लगा के देखो तो आपको दिखेगा ओ तेरी, है ना, और डिफरेंट कलर दिखाई देगा, ठीक है। तो ये तो बात हो गई तो विजिबल कलर की कि हम लोग को कितने कलर्स दिखाई देते हैं, सेवन कलर दिखाई देते हैं, तो इंसानों के लिए विजिबल कलर हो गया सेवन। ओके, अब इन सात कलर को हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। स्पेक्ट्रम क्यों कहते हैं ये देख लो। देखो जो ये सात कलर हमको दिखाई देते हैं जो हमारे लिए विजिबल होते हैं, वो कलर कौन कौन से हैं? तो उसमें है violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ठीक है। ये वो सात कलर हैं जो हमको दिखाई देते हैं, ठीक है। और ये जो सात कलर है ना, इनके लिए सात कुर्सियां लगी हुई है, चेयर लगे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सार, सारे जो हैं अपने अपने चेयर पे बैठते हैं। सबसे पहले रेड बैठता है, ठीक है ना, फर्स्ट नंबर पे ये है। देखो यहाँ पे मैंने सीक्वेंस से उल्टा बनाया है आपको दिखाने के लिए, ठीक है। अदरवाइज ऊपर सबसे ऊपर कौन रहेगा? रेड रहेगा, उसके नीचे ऑरेंज, उसके नीचे येलो, फिर ये है ना। तो आप इसको सीक्वेंस को, क्योंकि राजा, सारे कलर का राजा कौन है? रेड है, रेड, ठीक है। रेड जब आता है तो सब सलामी ठोकते हैं, हम्म, तो सबसे बड़ा कौन है? रेड है। सबसे बड़ा का मतलब सबसे बड़ा वेवलेंथ वाला रेड है। तो नंबर वन पे आता है रेड, नंबर टू पे आता है ऑरेंज, थ्री पे आता है येलो, फोर पर आता है ग्रीन, फाइव पर आता है ब्लू, इंडिगो आता है सिक्स पर, और सबसे नीचे सेवन वाले नंबर पे आता है हमारा वॉयलेट, ठीक है। तो अगर मैं इसका सीक्वेंस बताऊं ना, तो इसको मैं ऐसा करती हूँ कि इसका पूरा सीक्वेंस चेंज कर देती हूँ, ठीक है। आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि आपका जो red colour है वो नंबर वन पर है, जो आपका रेड कलर है वो नंबर वन पे है, ऑरेंज कलर जो है वो नंबर टू पे है, yellow colour नंबर थ्री पे है, ये फोर पे है, ये नंबर फाइव पर है, ये सिक्स पर है और ये सेवन पे है, ठीक है। तो सात चेयर लगे हुए हैं और सातों चेयर पे अपने अपने कलर्स बैठे हुए हैं। अगर ये सारे कलर, सातों कलर अपने अपने चेयर पे बैठे हुए हैं और एकदम साफ साफ दिखाई दे रहा है, पूछा जाएगा आपसे कि बेटा चौथे नंबर पे कौन बैठा हुआ है, तो आपने फटाक से बोल दिया कि चार नंबर पे green colour बैठा हुआ है। मैंने बोला बेटा छः नंबर पे कौन बैठा हुआ है, तो छः नंबर वाली चेयर पे कौन बैठा है, तो फटाक से आपने बता दिया कि इंडिगो बैठा है। मैंने कहा सात वाली चेयर पे कौन बैठा है, वॉयलेट बैठा है। मैंने बोला एक नंबर वाली कलर पे, एक नंबर वाली चेयर पे कौन बैठा है, तो आपने फटाक से बता दिया कि रेड कलर बैठा हुआ है। यानी सातों कलर यहाँ साफ साफ हमको दिखाई दे रहे हैं, सातों कलर जो हैं वो डिफरेंट हो रहे हैं, ठीक है ना। जस्ट एक्सक्यूज मी, तो बच्चों इसमें हमको क्या है, सातों कलर यहाँ पर साफ साफ हमको दिखाई दे रहे हैं। और साथ सबसे जरूरी बात यह है कि ये सातों कलर ना अपने अपने चेयर पे ही बैठे हुए हैं, कोई किसी दूसरे के चेयर पे नहीं बैठा हुआ है। ऐसा नहीं है कि ये दोनों जो है आ, बहुत अच्छे दोस्त बन गए तो सेवन और सिक्स दोनों एक ही चेयर पे बैठ गए, नहीं है ना, बैठते हैं, ऐसा नहीं होता कि नहीं बैठते हैं, तब उनको स्पेक्ट्रम नहीं कहेंगे हम, ठीक है। तो स्पेक्ट्रम तब कहेंगे जब सब अपनी अपनी चेयर पे बैठेंगे और टोटल काउंटिंग करने पर सात चेयर होगा और सात कलर होंगे, तो इनको बोला जाएगा कि ये क्या है, स्पेक्ट्रम है। तो स्पेक्ट्रम इनको तब कहा जाता है, समझ में आ गया ना आपको, जबकि सात चेयर लगा है और सब अपनी अपनी पोजीशन पे ही बैठे हैं, कोई भी दूसरे पोजीशन उस पोजीशन को चेंज नहीं करेगा। मतलब चार नंबर पर ग्रीन है तो है, जब भी बैठेगा तो वो चार नंबर पर ही बैठेगा, ठीक है। आप लोग जैसे क्लास में अपनी इधर से उधर पोजीशन चेंज कर लेते हो ना, वैसे नहीं, इनकी पोजीशन जहां फिक्स है वहां वो फेविकोल का मजबूत जोड़ है, वो वहीं बैठेंगे, ओके। और अगर ये इस तरीके से बैठते हैं then it is called spectrum, okay. और ये सात कलर हमको दिखाई देते हैं तो इनको हम क्या बोलते हैं, विजिबल स्पेक्ट्रम। किसके लिए विजिबल है ये? हमारे लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए, इंसानों के लिए, ध्यान रखना है ना। तो इंसानों के लिए ये कहलाएंगे विजिबल कलर। और जो हम कलर हमको दिखाई नहीं देते हैं वो इनविजिबल कलर है, दिखाई नहीं दे रहे हैं, इनविजिबल है, ठीक है, भूत है, दिखाई नहीं दे रहे हैं, ठीक है, वो इनविजिबल कलर कहलाएंगे, ओके। अब देखो, अब इन सातों का ना वेवलेंथ है ना, आपसे मैं पूछूं कि ये कलर कैसे आते हैं, ये जो कलर रे हैं वो कैसे आते हैं, क्या वो रे सीधे सीधे आ रहे हैं, मतलब सूर्य की जो किरणें हैं वो क्या सीधी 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 आ रही हैं? ना ना ना, हाँ सीधी सीधी नहीं आ रही हैं। ये कैसे आ रही हैं? ये इनको बड़ा मजा आता है धरती पर आने में, है ना, तो डांस करते हुए आती हैं। कैसे आती हैं ये? डांस करते हुए आती हैं, ठीक है। तो ये कलर कैसे आती हैं? डांस करते हुए आती हैं, मतलब यूं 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 घूमते हुए आती हैं, ठीक है। इनका डांस ऐसा होता है, नागिन डांस, तो ये नागिन डांस करते हुए आते हैं। तो देखो यहाँ पर जो सातों कलर है ना, आपको देखो इनको डांस करते हुए आ रहे हैं, ये देख रहे हो कैसे डांस कर रहे हैं, लेकिन सबका जरा डांस देखो। इसमें इन कलर में आपको बता दूं मैं कि ये सबसे छोटा बच्चा होता है, उससे बड़ा बच्चा ये है, उससे बड़ा बच्चा ये है, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, और ये रेड कलर है ना, ये सबसे बूढ़ा और सबसे समझदार मैच्योर कलर है, ठीक है। कौन है वो? है रेड, है ना। हर इमरजेंसी में काम आता है कौन? रेड, ओके। तो देखो यहाँ पर अब आपने ये कलर देखा तो इनकी वेवलेंथ देखो कि इनकी डांस, नागिन डांस कौन कैसे करता है। तो सबसे छोटा बच्चा जो है उसके छोटे छोटे कदम होंगे तो छोटे छोटे कदम से वो चलता है, तो उसका देखो नागिन डांस छोटा छोटा रहेगा, छोटा छोटा रहेगा, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं कि इसका जो ये, ये इस तरीके से चलते हैं ना, इसको बोला जाता है वेव, कि वेव की तरह से चलते हैं। सब देखते नहीं है समुद्र में पानी में क्या आता है, वेव आता है, वेव है ना, लहरें आती हैं, यानी कि वो क्या आता है, वेव आता है। वो भी तो ऐसे ही रहता है, नागिन डांस करता हुआ पानी आगे बढ़ता है। वैसे ही सनलाइट भी जो आ रहा है ना, वो भी कैसे आता है, वेव की तरह से आता है। जस्ट वेट बेटा, एक बार मुझे कैमरा चेक करना पड़ेगा। हम्म, तो ये जो आ रहा है ये कैसे आता है, ये वेव की तरह से आता है। तो देखो इस तरीके से, इस तरीके से वेव की तरह से ये आ रहा है, ओके। तो इसका वेव लेंथ छोटा है ना, तो इसकी वेव लेंथ, वेव लेंथ का मतलब कि अगर मैं इसके कदमों की चाल को देखूं कि तुम्हारा एक कदम यहाँ, दूसरा कदम यहाँ, ठीक है, तो इसका देखो कदम का चाल ये छोटा है क्योंकि बच्चा छोटा है ना, इसलिए। उसके बाद दूसरे वाले का वेव का लेंथ देखो, तो इसके वेव लेंथ मतलब कदम के दो कदम के बीच का डिस्टेंस, ठीक है, तो ये इससे थोड़ा सा बड़ा हो गया, तो इसके देखो वेवलेंथ थोड़ा सा बड़ा हो गया। अब मैं इसके दो कदम को अगर देखूं, है ना, कि ये कदम जो चला, ये कदम का चाल ये कितना, ये देखो और बड़ा हो गया, तो वेवलेंथ बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ से लेकर और यहाँ तक आपको देखना है, तो ये देखो इसमें, इसमें ये और बड़ा हो गया वेवलेंथ, इसमें आप देख रहे हैं वेवलेंथ और बड़ा हो गया। अब देखो इसमें वेवलेंथ, यहाँ पर देखो वेवलेंथ इसमें और बड़ा ये वेवलेंथ हो गया, ठीक है। और रेड वाले को देखो, क्योंकि सबसे मैच्योर है ये, है ना, सबसे मैच्योर मतलब एकदम पका पकाया है और सबसे बड़ा है ये, तो इसके अंदर बहुत समझदारी है। इसका वेवलेंथ देखो इतना बड़ा है, ठीक है, क्योंकि बड़ा है ना, लंबा चौड़ा है, ये बड़ा है। तो देखिए सबका अपना अलग अलग वेवलेंथ होता है। तो इसका वेवलेंथ सबसे छोटा, उससे बड़ा वेवलेंथ, उससे बड़ा वेवलेंथ, उससे बड़ा वेवलेंथ, है ना। वेवलेंथ, लेंथ मतलब होता है लंबाई और वेव का मतलब होता है ये, है ना, ये इसकी लंबाई, ठीक है। तो ये हो गया वेवलेंथ। इतनी बात समझ में आ गई? कौन पढ़ा रहा है ये? मुंशीलाल जी। मैं नहीं पढ़ा रही हूँ, मुंशीलाल जी। तो मुंशीलाल जी ने ये बता दिया। अब इसमें दो बातों का ध्यान रखना, सबसे छोटा वेवलेंथ किसका है? सबसे छोटा वेवलेंथ है वॉयलेट का। सबसे बड़ा वेवलेंथ किसका है? Red colour का। इस दो बातों पर आपके बहुत सारे सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा वेवलेंथ किसका होता है? रेड का। सबसे छोटा किसका होता है? वॉयलेट का। वॉयलेट, इंडिगो, blue देख रहे हैं लगभग लगभग इनके वेवलेंथ सबके तीनों के बहुत ही छोटे ही हैं, है ना। तो ये तीनों के लगभग काफी छोटे वेवलेंथ है, ओके। और रेड, रेड वाला हो गया, ऑरेंज वाला हो गया, येलो वाला है, इनके वेवलेंथ जो है वो बड़े होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो ये बड़े हैं सारे वेवलेंथ, ठीक है। अब यहाँ तक होने के बाद अब हम आते हैं size of particle, कौन से पार्टिकल के साइज की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो देखो हमारा जो इन्वायरमेंट होता है ना, इन्वायरमेंट, उस इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट का मतलब, इन्वायरमेंट बोले तो यहाँ, यहाँ मेरे आसपास यहाँ पर आ, क्या यहाँ पर ये इन्वायरमेंट है, है ना, इन्वायरमेंट है, कुछ है यहाँ पर या कुछ भी नहीं है? क्या मेरे आपके बीच में कुछ है या कुछ भी नहीं है? कुछ तो है। मैं ये स्केल ले लेती हूँ, क्या मेरे और स्केल के बीच में कुछ है? कुछ तो है, है ना। अगर मैंने कहा कि ये ग्लास मैंने रख दिया है और पूछ रही हूँ आपसे उस ग्लास में कुछ नहीं है, ठीक है, मतलब देखने में कुछ नहीं है, लेकिन मैंने आपसे पूछा कि क्या इस ग्लास में कुछ है, तो आपने बोला कि हाँ है, तो ग्लास तो पूरा भरा हुआ है। किस चीज़ से भरा हुआ है? हवा से भरा हुआ है, ठीक है ना। मतलब एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में जो भी गैसेज हैं, जो कुछ भी एटमॉस्फेयर में है, उस उन एटमॉस्फेरिक कंपोनेंट से वो ग्लास क्या है, भरा हुआ है। पानी से भरा हुआ नहीं है, पानी तो आपको दिखाई देगा, लेकिन ये बीच में यहाँ पर जो चीज़ें हैं ना, सब इनविजिबल हैं, सब भूत हैं, दिखाई नहीं दे रहे हैं हमको, ओके। लेकिन यहाँ पर इन्वायरमेंट है, अगर इन्वायरमेंट यहाँ पर नहीं होता तो आप मेरी बात सुन नहीं पाते, ठीक है। मैं यहाँ पर बोल रही हूँ और इन्वायरमेंट है ही नहीं, फिर आपको मेरी बात सुनाई नहीं देगी, चाहे मैं समझ रहे हैं आप, तो मैं चाहे कुछ भी बोल लूँ, चाहे कितना भी ये क्वेश्चन पूछ ले, कोई भी आंसर दे दे, आप तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंचेगी अगर यहाँ पर इन्वायरमेंट नहीं है तो। तो इन्वायरमेंट है, इसका सबसे बड़ा सबूत यही है कि मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है, ठीक है। तो यहाँ जब इन्वायरमेंट है ना, तो इन्वायरमेंट में छोटे-छोटे पार्टिकल्स भी होते हैं, उन्हीं पार्टिकल्स की बात हो रही है। पहले इन पार्टिकल्स को यहाँ पर थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर हम इसके आगे और अच्छी तरीके से देखेंगे। देखिए, तो जो पार्टिकल होते हैं इन्वायरमेंट में, उन पार्टिकल की साइज क्या होती है, तो अगर उन पार्टिकल्स की साइज है ना और इन वेवलेंथ का आपस में बहुत ज़बरदस्त सा रिलेशन है, मतलब पार्टिकल की साइज कैसी होगी और ये वेवलेंथ कैसा होगा, ठीक है, कौन आ रहा है, छोटा वेवलेंथ वाला आ रहा है कि बड़ा वेवलेंथ वाला आ रहा है, और पार्टिकल की साइज कैसी है। तो पार्टिकल की साइज यदि वेवलेंथ के, है ना, वेवलेंथ के साइज के अगर बराबर हो, देखो ये इज इक्वल टू लगा है, बराबर हो, तब तो पार्टिकल जो होगा उस कलर को का ना कीमा बना देगा, या साइज अगर वेवलेंथ से छोटी हो, मतलब जो आ रहा है ना वेवलेंथ उससे पार्टिकल की साइज यदि क्या हो, छोटी हो, तो ये क्या करेगा, तब उसका कीमा बना देगा, उस वेवलेंथ का कीमा बना देगा, अदरवाइज ये कीमा नहीं बना सकता, फिर पार्टिकल कुछ नहीं कर सकता। अगर पार्टिकल की साइज बहुत बड़ी है ना तो ये कुछ नहीं कर सकता। तो पार्टिकल की साइज छोटी होनी चाहिए या वेवलेंथ जो भी कलर आ रहा है उसके वेवलेंथ के बराबर होनी चाहिए, ये, ये सिचुएशन होना चाहिए, ये जो मैंने एक लाइन में लिखा है, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक पार्टिकल ले लिया, ये पार्टिकल जो है यहाँ पर क्या है, आप कैसा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ये छोटा पार्टिकल है, ठीक है। तो ये क्या करता है, अब देखो ये blue वाला आ रहा है चलते हुए, है ना, डांस करते हुए आ रहा है blue वाला। जब blue वाला डांस करते करते आएगा और इस पार्टिकल पर जैसे ही टकराएगा तो ये पार्टिकल क्या करेगा, उसका, उसको उठा करके ना इधर उधर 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 सारे डायरेक्शन में उसको फेंक देता है, ठीक है। तो सारे डायरेक्शन में उसको थ्रो कर देगा, इधर फेंकेगा, उधर फेंकेगा, उधर फेंकेगा, कैसे फेंकेगा वो चीज़ अभी हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं, ठीक है। तो मतलब इसको ना ये पकड़ करके फेंक दिया, क्यों फेंक दिया, क्योंकि इसकी साइज और इसकी वेवलेंथ दोनों क्या है, लगभग बराबर है, ठीक है। तो अगर ये जो आ रहा है, है ना, इसके इस वेवलेंथ के बराबर में अगर इसकी साइज है तब तो ये इसको उठा के फेंक देगा, ठीक है। या इस ये जो है ना ये बड़ा थोड़ा होना चाहिए और ये कंपेरिजन में छोटा होना चाहिए, तब भी इसको ये फेंक देगा। लेकिन ओके, अब देखिए यहाँ पर पार्टिकल बड़ा है, है ना। जब बड़ा पार्टिकल रहेगा तो वो किसी एक खास कलर को केवल नहीं फेंकेगा। अब इसके पास ना देखो ये blue वाला नाचते नाचते आ रहा है, आकर के बड़े पार्टिकल से टकराया तो इसने उस बड़े उस blue कलर को भी उठा करके फेंक दिया, ठीक है। अब यहाँ से देखो green colour आ रहा है, green colour भी नागिन डांस करते हुए आया और इस बड़े पार्टिकल से टकराया। अगर साइज बड़ी है तो वो लगभग सारे कलर को ही, सबको ही उसके पास इतना दम है कि चाहे कोई भी आ जाए, है ना, रेड वाला ही क्यों ना आ जाए, है ना, सबको वो उठा करके फेंक देगा, ठीक है। तो ये सबको उठाता है, इधर उधर इधर उधर फेंक देता है। लेकिन अगर पार्टिकल की साइज छोटी है, ठीक है, तब वो देखेगा कि मैं किसको फेंक सकता हूँ, है ना, तो वो अपने बराबर वालों को, ठीक है, अपने बराबर वालों को ही लगभग ये ढूंढता है ना कि कोई ऐसा मिले जो मेरे मेरे बराबर हो, है ना, तो बराबर वाला है तो उसको वो उठा करके फेंक देगा, ठीक है। और अगर बड़ा है तो ये सब सारे ही कलर को उठा करके फेंक देता है। तो सारे ही कलर देखो यहाँ से आते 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 कहाँ आते हैं, हमारी आंखों पर आते हैं। जब सारे ही कलर को ये फेंक देगा, सारे कलर हमारी आंखों पर आ गए, देखो यहाँ से blue आ रहा है, यहाँ से ग्रीन आ रहा है, यहाँ से रेड आ रहा है। मैंने केवल आपको तीन कलर बताया, लेकिन तीन कलर के अलावा और भी तो कलर हैं। सातों कलर अगर आपकी आंखों पर यहाँ पर आ गए, ठीक है, सातों कलर यहाँ पर आंखों पर आ रहे हैं, अगर पूरे टोटल ये सेवन कलर आ गए अगर आपकी आंखों पर सेवन कलर्स, ठीक है, अगर सेवन कलर्स आपकी आंखों पर आ गए तो आपकी आंखें उन सातों कलर को लेंगी, लेकर के हमारी आंखों के अंदर एक रिसेप्टर होता है, फोटो रिसेप्टर नाम है, है ना, वो फोटो खींचता है, रिसीव करता है। अच्छा सात कलर है, मुझे तो पता नहीं कितने कलर है, लेकिन जो भी आया है उसकी फोटो खींचो, फोटो खींच करके और ये इसको लेके जाएगा कहाँ, ब्रेन के पास, हमारे दिमाग के पास लेके जाएगा और दिमाग को जा करके देगा और तब हमारा ब्रेन बताएगा, सारे कलर को वो मिक्सअप करेगा, ठीक है, उसकी पूरा उसको घोलेगा, दिखाएगा ब्रेन हमारा, और तब ये बताएगा अरे भाई तूने जो देखा है वो white colour है। बात आपको समझ में आई? अगर आपसे पूछा जाए white colour का मतलब क्या हुआ, तो आप एकदम अच्छी तरीके से समझ जाइए white colour का मतलब होता है कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल कलर्स, है ना। सातों कलर अगर ये मिल जाते हैं तो कैसे हो जाते हैं, निरमा सफेदी, है ना, सफेद बन जाते हैं, ठीक है। सातों कलर अगर मिल गए तो कैसे बन जाते हैं, सफेद बन जाते हैं। तो white colour का मतलब क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल कलर्स, है ना। तो सारे ये तो बड़े बड़े पार्टिकल्स रहेंगे तो लगभग सारे ही कलर्स को हमारे आंखों पर फेंकेंगे तो वो हमको कैसा दिखाई देगा, फिर व्हाइट दिखाई देगा, क्योंकि कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल कलर्स कैसा होता है, व्हाइट होता है। लेकिन क्या आप अपनी आंखों से आपने देखा? नहीं। दिखाया कौन आपको? ब्रेन, क्योंकि जो कुछ भी आ रहा है ना उसको सारे को मिलाया किसने, ब्रेन ने, ठीक है। तो ये बात जो कहते हैं हम कि आप देखते हैं अपनी आंखों से, ये बात एग्जैक्टली रॉन्ग है, ठीक है ना। छोटे बच्चों को बता दिया जाता है, पढ़ा दिया जाता है। आंखों का काम है केवल बाहर से मैसेज लेना, फोटो खींचा, ठीक है, दिया, अब वो आपने जो आपके सामने जो देख रहे हो आप, ठीक है, मान लो आपके सामने हाथी खड़ी है तो उतना हाथी इतना बड़ी आपकी आंखें हैं क्या कि आप उतने बड़े हाथी को का इमेज आपकी आंखें बना लेंगी? नहीं, लेकिन आपको तो पूरा बड़ा ही हाथी दिखाई देता है ना। कैसे? वो दिखाता है आपका ब्रेन, है ना। ये आंखें तो केवल फोटो उसकी खींच लेती हैं, छोटी सी फोटो आपकी आंखों में बनती है, उसको ले जाता है ब्रेन के पास ले जाया जाता है। तो हमारी आंखों के अंदर रिसेप्टर्स होते हैं, फोटो रिसेप्टर्स, वो उसकी फोटो खींचते हैं, फोटो खींच करके उसको ले जाते हैं कहाँ, ब्रेन के पास उसको भेजा जाता है। ब्रेन के पास जाता है तो ब्रेन उसको पूरा बनाता है और फिर बताता है, ओ तुमने देखा है जो वो हाथी है, बड़ा हाथी है, ठीक है। तो हाथी का एक्चुअल कलर हमको दिखाई देता है, इतना बड़ा है वो दिखाई देता है, ये सब हमको दिखाता कौन है, हमारा ब्रेन। तो अगर हम कहते हैं कि हम देखते हैं अपनी आंखों से तो गलत कहते हैं, हम देखते हैं अपने ब्रेन से। अगर हम कहते हैं कि हम सूंघते हैं अपनी नाक से, है ना, समोसा, तो गलत कहते हैं। हम नाक से नहीं सूंघते हैं, नाक का काम सिर्फ होता है कि जो भी चीज़ आया उसको एक्सेप्ट किया और ब्रेन तक पहुंचाया। हम सूंघेंगे कैसे? अपने ब्रेन से, ठीक है। अगर किसी ने आपको बोला कि आपने क्या खाया है, जलेबी, है ना, जलेबी खाया है, जलेबी का टेस्ट आपको आपका टंग दे रहा है, तो गलत है ना। जलेबी आपने खाया है ये भी आपको कौन बता रहा है, आपका ब्रेन बता रहा है। आपने क्या सुना, क्या देखा, क्या सूंघा, क्या टेस्ट लिया, गर्म या ठंडा, कुछ जो भी है वो सब आपको कौन बताता है, आपका ब्रेन बताता है। तो ब्रेन से सुनते हैं, ब्रेन से देखते हैं, ब्रेन से सुगंध लेते हैं और ब्रेन से टेस्ट लेते हैं। समझ में आया आपको? तो ये सारा गेम जो है ना वो हमारे सुपर ब्रेन का है। ओके, तो चलिए इतनी बात क्या आप लोग को समझ में आ गई बच्चों? अगर यहाँ तक बात समझ में आ गई हो तो अब हम बढ़ेंगे इसमें आगे, है ना। इसमें देखिए एक चीज़ ये है, आ, देखिए अगर ये चीज़ मैंने आपको बताया ना कि अगर ऐसा कुछ रहता है, ये सिचुएशन अगर होगा, then scattering of light possible है ना। scattering of light पॉसिबल का मतलब क्या हुआ कि तभी लाइट को वो उठा करके फेंक पाएगा, ठीक है ना। अगर इसकी साइज इसकी साइज दोनों की बराबर हो गई, वेवलेंथ और पार्टिकल अगर छोटा है ना, तभी वो एक पर्टिकुलर कलर को उठा करके इधर उधर फेंक सकता है, अदरवाइज नहीं फेंक सकता है, ठीक है। तो और ये जो है आसमान का नीला होना, ये एक एग्जाम्पल है scattering of light का, ठीक है। स्कैटर्ड होना मतलब बिखर जाना, फैल जाना। ये मेरे पास है और आकर के इसको उठाया और ऐसे फेंक दिया, ठीक है, तो इधर उधर ये बिखर जाएगा, ठीक है ना। तो बिखर जाना, इसी को हम क्या बोलते हैं, स्कैटर्ड हो जाना। बिखरना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्कैटर्ड होना। और यही हम देख रहे हैं कि कलर किस तरीके से बिखर जाते हैं, ठीक है। तो बिखरने को क्या बोलते हैं, कलर हम कहते हैं स्कैटरिंग। ओके, जैसे आप अपने अपने बैग खोला और सारे कॉपी किताब को बिखेर दिया, ठीक है, मम्मी आकर के दो चपाट लगाती है कि सारा समेट के रखो, सब इधर उधर सामान बिखेर देते हो, तो बार बार यूज होता है ना, बिखेर देते हो, बिखेर देते हो मतलब स्कैटर्ड कर देते हो, ठीक है। तो यहाँ पर लाइट को भी बिखेरा जा रहा है, स्कैटर्ड किया जा रहा है। वो कौन कर रहे हैं, वो कर रहे हैं एटमॉस्फेयर के पार्टिकल्स, ठीक है। अब बच्चों मेरे पास दो बोर्ड है, तो देखो एक बोर्ड पर तो हमने यहाँ पर स्टडी कर लिया, अब हम आते हैं दूसरे बोर्ड पर। देखिए बच्चों अब हम आ गए अपने सेकेंड बोर्ड पर, ठीक है।
अब यहाँ हम देखेंगे वो पूरा प्रोसेस क्या क्या हुआ, कैसे हुआ। लेकिन ये चीज़ पढ़ने से पहले ना वो जानकारी बहुत ज़रूरी थी, इसलिए मैंने पूरा वहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझा दी। अब देखिए यहाँ पर हम एटमॉस्फेयर के बारे में सबसे पहले देखेंगे। तो देखिए एटमॉस्फेयर हमारा ये है, है ना, ये एटमॉस्फेयर है और ये क्या है, हमारी अर्थ, हमारी धरती माता, ठीक है। तो ये देखिए हमारा अर्थ, धरती माता हमारी स्माइल कर रही है और अर्थ के ऊपर ये पूरा क्या है, एटमॉस्फेयर। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि एटमॉस्फेयर है तभी मेरी आवाज़ आप तक पहुँच पा रही है। पहुँचाने का काम कौन कर रहा है, एटमॉस्फेयर। और ये एटमॉस्फेयर किससे बना होता है, तो एटमॉस्फेयर में बहुत सारी गैसें होती हैं, जैसे कि O2 होता है मतलब ऑक्सीजन, CO2 होता है मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, N2 होता है मतलब नाइट्रोजन, वाटर वेपर H2O होते हैं मतलब पानी के, के यहाँ पर भाप होते हैं ना, भाप के रूप में, वेपर के रूप में यहाँ पर वाटर वेपर, यहाँ पर मॉइस्चर होता है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं H2O, इसका फॉर्मूला होता है। और बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स यानी कि धूल के कण यहाँ पर होंगे। अब धूल के कण तो आपने देखे होंगे जरूर, है ना। कैसे, जब कभी-कभी सुबह सुबह हम अपना, अ, हम घर में जैसे मान लो वेंटिलेटर है, ठीक है, छोटा सा रोशनदान है, और वहाँ से ना अगर धूप की किरणें अगर सुबह सुबह आ रही हैं आपके रूम के अंदर ऐसे प्रवेश कर रही हैं, तो बाकायदे कैसे आ रही हैं उसका शेप भी आपको दिखाई देता है और उसके अंदर धूल के कण आपको तैरते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। उस वही यानी कि वो क्या है, एटमॉस्फेयर के अंदर हर जगह दिखाई नहीं देगा, उसके बगल में ही आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन वहां पर दिखाई दे रहा है। इसका मतलब कि एटमॉस्फेयर में ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, ठीक है। तो डस्ट पार्टिकल्स यहाँ पर अवेलेबल होता है और सिर्फ इतनी ही गैसें नहीं, और भी गैसेज यहाँ पर अवेलेबल होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें, और सिर्फ यही नहीं बल्कि बहुत सारे जैसे फंजाई हो गया, एल्गी हो गया, बैक्टीरिया है, है ना, ये सब चीजें भी यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। माइक्रोब्स है ना, तो माइक्रोब्स भी इसके अंदर पाए जाते हैं, जिनको माइक्रोस्कोप से देख पाते हैं, छोटे-छोटे जर्म्स वो सब भी यहीं पाए जाते हैं, ओके। तो ये सब मिलकर के क्या बनाते हैं बच्चों, ये मिलकर बनाते हैं एटमॉस्फेयर, ओके। अब देखो एटमॉस्फेयर में अगर हमारी धरती की बात करें तो हमारे अर्थ के पावर पास इतना ज़बरदस्त पावर है कि ये क्या करता है, एटमॉस्फेयर से किसी भी गैस को बाहर जाने नहीं देता, सबको क्या करता है, पकड़ के रखता है, है ना, तो पकड़ के रखता है। तो जब धरती अपनी एक ग्रेविटेशनल फोर्स लगा करके सबको पकड़ के रखता है तो क्या होता है ना कि भारी भारी जो होते हैं, जो बड़े होते हैं पार्टिकल्स, वो तो सब अर्थ के एकदम नज़दीक नज़दीक होंगे, ठीक है। तो अर्थ का यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरा ये एटमॉस्फेयर ही है, ये बहुत ऊपर तक, आप जितना ऊपर देखो ना बहुत ऊपर तक आपको एटमॉस्फेयर दिखाई देगा। और ये एटमॉस्फेयर ना कई पार्ट में डिवाइडेड है, अगर आप देखेंगे, आपने पढ़ा होगा अगर एसएसटी में तो, तो ये कई स्फीयर में डिवाइडेड होता है, ओके। अब हमारे अर्थ के नज़दीक में जो पार्टिकल्स होते हैं, है ना, जो पार्टिकल्स हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं, क्योंकि भारी वाले को तो खींच के रखा है तो भारी वाले नीचे आ जाते हैं, ठीक है। वजन की मतलब ये क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा लग रहा है ना, इस वजह से भारी वाले नीचे आ जाते हैं, हल्की वाले पे थोड़ा सा ग्रेविटेशनल फोर्स उतना स्ट्रांग नहीं रख पाता है तो वो धीरे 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 ऊपर रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर ऊपर आप एटमॉस्फेयर में देखेंगे तो यहाँ पर आपको कौन मिलेगा, यहाँ पर छोटे छोटे पार्टिकल्स मिलते हैं, ओके। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब ये छोटे छोटे पार्टिकल्स यहाँ पर हैं और ये छोटे पार्टिकल्स बड़े मजे से यहाँ पर जो है खूब गाना गा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, घूम रहे हैं, ठीक है, कि भाई हम लोग तो अर्थ की पकड़ से काफ़ी दूर हैं, है ना, पकड़ा हुआ तो है अर्थ, लेकिन फिर भी अर्थ की पकड़ से दूर हैं, तो आराम से इंजॉय करते हुए अपना मस्त कर घूम रहे हैं, झूम रहे हैं, ठीक है, झूम बराबर झूम, है ना, धूम मचा ले, खूब डांस कर रहे हैं। और तभी क्या होता है कि इनके इनके इस इंजॉय में डिस्टर्बेंस पैदा करता है कौन, ये डिस्टर्बेंस पैदा करता है सनलाइट से, सन भगवान से जो रे आ रही है ना, जो रे आ रही है, तो देखो बहुत सारी इसमें आ, कलर है, ठीक है, जो सनलाइट आ रहा है इसमें बहुत सारे कलर है, अभी आपने देखा। अब इसमें से ये तीन कलर जो हैं, है ना, ये इन छोटे पार्टिकल्स के लिए परफेक्ट हैं डिस्टर्ब करने के लिए। तो इसमें से वॉयलेट है, इंडिगो है, blue है, ये तीनों प्लानिंग के साथ ऊपर से ही आते हैं कि चल चल चल, वो बड़ा नाच रहा है ना, चल उसको ओपन पीछे से धक्का देंगे, है ना, डिस्टर्ब करेंगे। तो ये डांस कर रहा है और ये आते हैं आकर के पीछे से उसको मारते हैं टक्कर जबरदस्त, ठीक है। तो ये तीनों आ गए और देखो इसको टक्कर मारा, इसको टक्कर मारा, इसको टक्कर मारा, है ना, तो ये एकदम इरिटेट हो जाता है। देखो जैसे इसको मैं जूम करके दिखाऊं इसका चेहरा, अगर इस पार्टिकल का चेहरा आप जूम करके देखेंगे तो कुछ ऐसा हो जाता है, <laughs> गुस्सा दिला दिया मुझे, ठीक है। तो ये गुस्सा हो गया है ना, और गुस्सा होकर के जब ये आ रहा है था, ठीक है, तो गुस्सा हो गया, ये कहता है रुक अभी तेरे को बताता हूँ, है ना। तो इसको, इनको, इन कलर्स को क्या करता है, ये पकड़ लेता है, कहता है मैं इंजॉय कर रहा था, घूम रहा था, है ना, डांस कर रहा था, कितने मजे में था, और तूने मुझे क्या किया, डिस्टर्ब किया, तुम्हारी इतनी मजाल, है ना, ऐसे ऐसे पकड़ के उनका कीमा बना करके और किसी को उठा के उधर फेंका, किसी को उठा के उधर फेंका, किसी को उधर फेंका, उधर फेंका, उधर फेंका, है ना, सबको उठा करके ये फेंक देता है, उसके टुकड़े टुकड़े करके फेंक देता है। तो देखो बिखेर दिया, बिखेर दिया, ठीक है। तो ये आ तो रहे थे लेकिन इनको पकड़ा गया, पकड़ा गया और देखो इनको वो यहाँ से गुस्से में आ गया था, ये एकदम लाल हो गया था। देखो इसकी आंखें गुस्से से क्या हो गई, एकदम लाल हो गए हैं, दांत इसके कैसे हो गए हैं, ऐसे हो गए हैं, कट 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 गुस्से से, ठीक है। उसके बाद इसने क्या किया, उठा करके फेंक दिया। जब फेंक दिया तो देखो ये सारे लाइट क्या हो गए, स्कैटर्ड हो गए। अब देखो यहाँ से इसको पकड़ा, तोड़ा, कीमा बनाया और फेंका ऊपर, है ना, तो सारे फेंक दिए गए ऊपर, ठीक है। देखो सारे गए ऊपर बादल में, ओके, तो सारे ये लाइट चले गए ऊपर। अब यहाँ पर इस धरती पर यहाँ पर कौन बैठा है, चीकू बैठा है। तो चीकू ने, अब munshilal ji ने बोला चीकू को कि चीकू जरा ऊपर तो देखो। तो चीकू जो है वो ऊपर देख रहा है अभी, ठीक है। तो चीकू ने ऊपर देखा तो कहा हाँ, ठीक है। जब ये ऊपर देखता है तो उस समय ये जो लाइट को बिखेरा गया था, जो जिसको फेंका गया था, वो लाइट यहाँ से होते हुए कहाँ आती है, चीकू की आंखों में आती है। अब वो लाइट चीकू की आंखों में आ रही है। जब चीकू की आंखों के अंदर blue लाइट आ रही है, मतलब इन तीनों लाइट का कॉम्बिनेशन आ रहा है और तीनों लाइट को लगभग कंबाइन कर दोगे तो blue कलर दिखाई देगा। तो तीनों लाइट का कॉम्बिनेशन चीकू की आंखों में आ रहा है। तो चीकू की आंखों के अंदर फोटो रिसेप्टर्स हैं, उन्होंने क्या किया, उसको उसका इमेज बना लिया, मतलब उनको एक्सेप्ट कर लिया जो भी मैसेज आया, उसको लेकर के ब्रेन के पास पहुंचे। तो ब्रेन ने फिर उसको गोला तोड़ा, है ना, कुल मिलाकर के करके देखा। देखने के बाद ब्रेन ने बताया कि चीकू जो तू देख रहा है ना वो नीला रंग है, नीला है ना। ये किसने बताया? ब्रेन ने बताया। और तू क्या देख रहा है चीकू? तू देख रहा है बादल। ये किसने बताया? ब्रेन ने बताया। तो आंखों का काम था मैसेज पहुंचाना, और मैसेज मिलते ही ब्रेन से चीकू के ब्रेन ने बता दिया कि ये आसमान दिख रहा है और ये आसमान नीला है। और आसमान नीला कैसे हुआ, नीला रंग वहां तक कैसे पहुंचा, ये सारी चीजें बच्चों आपको समझ में आ गई। ओके डन। तो देखो यहाँ तक तो हो गया। अब चीकू है बहुत नॉटी, है ना, नॉटी का मतलब इंटेलिजेंट है, क्वेश्चन पूछता है। अब चीकू ने तुरंत दूसरा क्वेश्चन पूछा, कहा कि अच्छा ठीक है पापा, मैं तो मान लो कि यहीं खड़ा हूँ, ओके, और ये एटमॉस्फेयर के सारे पार्टिकल्स भी तो यही होंगे। तो आ, कहे munshilal ji ने बोला बिल्कुल सही, सारे पार्टिकल्स यहीं रहते हैं, कहीं नहीं जाते हैं, दिन हो या रात हो ये सारे पार्टिकल्स सब जो है सब यहीं के यहीं रहते हैं। तो चीकू बोलता है कि फिर मुझे night में मैं बादल को देखता हूँ तो बादल मुझे काला दिखाई देता है, ऐसा क्यों, अब मुझे लीना नीला क्यों दिखाई नहीं दे रहा है? तो munshilal ji ने कहा कि हम्म क्वेश्चन तो तू बहुत पूछता है लेकिन अच्छा पूछता है, ठीक है। तो इसने बोला कि night में स्काई black क्यों दिखता है पापा, ठीक है, क्वेश्चन पूछा। तो munshilal ji ने फटाफट आंसर दिया। देखिए अब इन्होंने क्या आंसर दिया, देखो इन्होंने बताया कि देखो बेटा night में यहाँ पर कुछ एब्सेंट है, क्या एब्सेंट है, क्या चीज़ नहीं है, तो पता पड़ा कि यहाँ पर गॉड सन नहीं है, ठीक है, यहाँ पर सन गॉड नहीं है। तो जब सन नहीं है तो वहाँ से कोई लाइट हमारी, चीकू तो यहीं खड़ा है, अभी भी चीकू यहीं खड़ा है, एटमॉस्फेयर भी सब वही है, देखो सारा एटमॉस्फेयर वही है, लेकिन इससे ये जो, जो पार्टिकल थे अभी यहाँ पर घूम रहे थे तो इनको डिस्टर्ब करने वाला यहाँ पर वॉयलेट इंडिगो blue colour था ना, लेकिन अब वहाँ पर चूंकि वो है ही नहीं, कौन नहीं है, गॉड सन वहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, देखो वहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, उनकी जगह खाली है। तो जब वहाँ से कोई लाइट ही नहीं आएगा तो इनको डिस्टर्ब करेगा कौन, कोई नहीं। और जब इनको कोई डिस्टर्ब करेगा नहीं तो ये किसका कीमा बना के फेंकेंगे, किसी को नहीं। तो जब यहाँ पर कुछ है ही नहीं, कोई लाइट है ही नहीं, किसी लाइट को बिखेरा ही नहीं जा रहा है, तो चीकू की आंखों तक कौन सा लाइट आएगा, कुछ भी नहीं आ रहा है चीकू की आंखों तक, कुछ नहीं आ रहा है इस समय, कोई लाइट नहीं आ रही है। तो कोई लाइट जब नहीं आती है, नो लाइट है ना, लाइट यहाँ पर है ही नहीं, जब कोई लाइट नहीं रहती है तो चीकू का आसमान कैसा दिखाई देगा, black colour का दिखाई देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि black colour का मतलब क्या होता है, है ना। अब देखो चीकू को बात समझ में आ गया, चीकू बोलता है, देखो ये बोल रहा है चीकू, ओ ये बात है ना। तो चीकू ने बोला मीन्स एब्सेंस ऑफ लाइट, जब कहीं लाइट है ही नहीं तो हमको इस कैसा दिखाई देगा, black दिखाई देगा। जब आपकी आंखों पर कोई कलर आ ही नहीं रहा है, ठीक है, तो कैसा दिखाई देगा, तब उस समय ब्रेन कहता है कि कुछ भी तो तू नहीं लाया है ना, black है ना, कैसा दिखाई देगा, black colour दिखाई देगा। मतलब जब का जहाँ कोई कलर नहीं होता है वहाँ कौन सा कलर होता है, तब होता है black colour. बात आपको समझ में आई? तो ये black colour. अब आसमान चीकू को कैसा दिखाई दे रहा है night में, black colour का दिखाई दे रहा है, और यही एक्चुअल कलर है, है ना, यस। और फिर munshilal ji ने बोला yes and it is a real colour of space. अगर आप अर्थ के एटमॉस्फेयर से यहाँ से जैसे ही यहाँ से बाहर निकलते हैं, मान लो कि आप यहाँ तक आए, ठीक है, रॉकेट में आप उड़ करके जा रहे हैं ना, तो ये आपकी रॉकेट यहाँ से निकली जूम और अर्थ की को छोड़ करके यहाँ आ गई, तो यहाँ पर आपको आसमान नीला कभी भी दिखाई नहीं देगा, चाहे सन हो या ना हो, ठीक है। यहाँ आपको कैसा दिखाई देगा, ये black ही दिखाई देगा। black क्यों black दिखाई देगा? क्योंकि ये ये है नहीं ना, पार्टिकल्स यहाँ पर नहीं है ना, तो जब यहाँ पर पार्टिकल्स ही नहीं है तो इनसे ये टकराएगा किसी किसी से टकराएगा, और जब किसी से टकराएगा नहीं तो कीमा बनेगा नहीं और फेंका नहीं जाएगा, तो फिर ये कैसा दिखाई देगा, black ही दिखाई देगा। ओके, तो पार्टिकल्स वगैरह ये सब हमारे कहाँ है, हमारे एटमॉस्फेयर में है, इस वजह से ये स्कैटरिंग का इफेक्ट जो है केवल हमारे एटमॉस्फेयर में ही होता है और हमको ये blue कलर का दिखाई देता है। अगर आप एटमॉस्फेयर से बाहर जाते हैं तो आपको स्पेस black colour का दिखाई देगा और यही स्पेस का एक्चुअल कलर है, क्योंकि वहाँ पर कोई कलर है ही नहीं। कलर है नहीं मतलब कि लाइट तो आ रही है लेकिन स्कैटर्ड करने के लिए वहाँ पर कोई पार्टिकल्स नहीं है। ओके, तो बच्चों I hope कि आप लोगों को बात समझ में आ गई होगी कि आसमान नीला क्यों होता है, और सिर्फ नीला ही नहीं बल्कि इसके पीछे का पूरा कॉन्सेप्ट मैंने बताया। क्यों बताया? क्योंकि जो चीज़ आपने अभी पढ़ा, जो आपने वेबलेंथ देखा है, ये सब आगे के आपके सवालों के जवाब हैं। आपके सवालों के जवाब, चीकू के सवालों के जवाब हैं कि जब कभी भी कहीं danger sign होता है या ट्रेन को रोकना होता है तो वहाँ पर red colour क्यों लगाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे सवाल हैं ना कि अभी कोहरा था, बहुत ज़्यादा ठंड थी और एकदम काफ़ी धुंध पड़ रहा है, तो वहाँ पर भी अगर किसी को रोकना है तो red colour का इस्तेमाल किया जाता है। night में जब गाड़ियाँ रोड पर भागती हैं तो जो ब्रेकर है उसमें जो रेड, उसमें ब्रेकर के अंदर जो है लाइट जलता है वो red colour का होता है। कहीं पर danger sign अगर आप भाग रहे हैं गाड़ी लेकर के, मान लो कि आपकी कार बहुत तेज चल रही है night में, तो सामने जो danger sign दिखाई देगा वो भी कैसा दिखाई देगा, red colour का। तो हर जगह ये रेड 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 क्यों दिखाई देता है, ठीक है। इस red colour के पीछे का रीज़न जो है वो आपको अब इन्हीं इन्हीं में से मिल जाएगा जो अभी आपने पढ़ा है, ठीक है। तो यही से आपको red colour का भी मिलने वाला है, इस वजह से मैंने पूरा कॉन्सेप्ट ही इधर बता दिया, ठीक है। तो जैसे हमने नीला पढ़ा वैसे ही रेड पढ़ेंगे, वैसे ही पौधे green colour के होते हैं वो पढ़ेंगे, ठीक है। ये सारे कलर वाला पूरा कॉन्सेप्ट हमारा यहीं से हो जाने वाला है, ठीक है। डन हो जाएगा एकदम क्लियर, सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे आपके भी और चीकू के भी, ठीक है बच्चों। तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए, नोट्स जरूर बना लेना, बना लेना या बनवा लेना, लेकिन वीडियो को जरूर देख लेना, पूरा देखना वीडियो को, ठीक है। कहीं भी उसको जूम मत करना, सॉरी जूम नहीं, पॉज मत करना, आ, नहीं पॉज तो कर सकते हैं, मतलब कहीं स्पीड बढ़ा कर या भगा भगा के नहीं देखना, पूरा देखो, पूरा वीडियो देखो, क्योंकि हर जगह बात जो बताई गई है ना, सारी बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। Okay, have nice day.